डूस्कार आप देखरें एकॉनोदी का हिसाब किताब और मैं हूँ अलिंदियो चेक्रवर्ति आज मैं बात करूंगा अफ्गानिस्तान की अफगानिस्तान की नहीं लेकिन दुनिया की एकॉनोमी में अफगानिस्तान का क्या महतूर है और सबसे जादा बड़ी ताकतों पर अफगानिस्तान का क्या महत्वर रहा है और ये मैं दो शब्दों में कैसे एक शब्द में दो शब्द में एक शब्द में और वो है तेल दो शब्द यूज तो कच्चा तेल यानि की क्रूड ओल जिससे पेट्रोल डीजल केरोसीन लपीजी सब बनता है अब आप कहेंगे कि अफगानिस्तान में तो कच्चा तेल नहीं है तो कच्चा तेल का खेल अफगानिस्तान में क्यों अफगानिस्तान में कच्चा तेल नहीं है लेकिन अगर आप अफगानिस्तान का मानचित्र देखेंगे तो उसके आसपास बहुत सारे ऐसे देश है जहां पर कच्चा तेल ह जैसे कि अगर मैं अफगानिस्तान के पश्चिम में देखो, इरान है, अगर मैं दुनिया के देश ले लूँ और उनका एक रैंक बना ला हूँ, किसके पास सबसे जादा कच्छे तेल का भंडार है, यानि कि रिजर्व है, तो इरान नंबर 4 पर आता है, और अगर मैं कच्छ सोवियत संग यानि कि सोवियत रूस के पार्ट होते थे, तुर्कमेनिस्तान है, और इन में से जो कजाक्स्तान है, तजीकिस्तान है, और उस्बेकिस्तान है, और इन में से तुर्कमेनिस्तान में अभी बहुत सारा नैच्रल गैस पागया है, तुर्कमेनिस्तान एक नैच् और जो डक्षिन भाग है अफगानिस्तान का वो लंबा सा बॉर्डर पाकिस्तान के साथ है और ये पाकिस्तान के साथ बॉर्डर इसलिए है क्योंकि ब्रिटिश राज में अफगानिस्तान में जो पश्टून बहूल जगे थी इलाका था उसको उसका बटवारा किया गया था Durand Line Manchitr पर एक तरीके से खीज दिया गया था और उससे बटवारा हो गया बिलकुँ उसी तरीके से जैसे 1947-1947 में भारत का बटवारा हो था उसी तरीके से पश्टून बहूल जो इलाका था अफगानिस्तान का उसका बाट दिया गया था और उसका एक हिस्सा आधा हिस्सा ब प्रिटिश एंपाईर के अंदर जो बाद में पाकिस्तान में आ गया नौर्थ-वेस्टन-फ्रंटीर प्रोविंस बन गया और बाकी अफगानिस्तान में रहे गया तो यह एक बहुत महत्तों चीज वा अंग्रेजों ने क्यों बाटा था क्योंकि अंग्रेजों के लिए अ अंग्रेजों ने किया, और बिल्कुल अफगानिस्तान को खतम कर लिया, जान बूच के खतम किया, जाकि अफगानिस्तान की जो economy, अफगानिस्तान की society साइटी है वापस कभी ना आ सके यह अंग्रेजों ने खुद लिखा है खुद कहा है उस वक्त खेर अफगानिस्तान में कभी भी एकॉनमी पूरी तरह से बढ़ने पाए लेकिन 1970 के दशक से और उससे पहले भी सोवित रूस से काफी सारा उनको मदद मिला था अफगानिस्ता में काफी सारा जिसको modernization plan क्या जा सकता अफगानिस्तान का वो हुआ वहाँ पर और फिर CIA वहाँ पर पहुंच गई 1960 के दशक से CIA पहुंच गई CIA ने जो जितने भी Islamic मुजाहिदी जिहादी forces थे उनको support किया और फिर 1979 में Soviet Union के आर्मी अफगानिस्तान में घुसाई और उसके बाद 10 साल तक वहाँ पर लड़ाई चला और अमेरिका ने जो लोग Soviet संग की आर्मी के खिलाफ लड़े थे उनको पैसे दिये कैसे पैसे दिये पाकिस्तान के थूप पाकिस्तान से सारा पैसा रूट किया गया Stinger missile भेजा गया Armament भेजा गया Saudi Arabia ने भी पैसे दिये बहुत सा अच्छे लोग हैं ये तो लड़ हैं Soviet खिलाफ लेकिन आम आदमी जो हैं अफगानिस्तान के ये इन लोगों से डरते थे क्योंकि इनको warlord कहा जाता है ये लोग बहुती बड़े तानाशा थे और इनको पूरा सपोर्ट मिला US का और पाकिस्तान का खेर ये लड़ाई चलती रही और 1992 के आसपा जब Soviet संग तूड गया तब अमेरिका का धीरे धीरे इसमें इंटरेस्ट खतम हो गया अफगानिस्तान को धीरे धीरे इस तरीके से देखा गया और सबसे जादा पाकिस्तान के द्वारा देखा गया कि अफगानिस्तान में जो एक तरीके का एक रूट ब व्यापार का रूट बनाया जाए अफगानिस्तान से थाकि पाकिस्तान से सामान सेंट्रल एजिया में पहुंचे और सेंट्रल एजिया से सामान पाकिस्तान पहुंचे काफी सारा स्मगलिंग हो और यह जो स्मगलिंग रूट चलाया जाता था यह ट्रेड रूट भी चला जा और जो कंट्रोल में आ गया वो हर जगे कुछ ना कुछ एक तरीके का बे- इलीगल टॉल लेने लगे हर जगे पे इलीगल ऐसे टॉल लेने लगे और एक ट्रक को पाकिस्तान से Central Asia पहुंचने में 30-40 जगे पे इस तरीके का टोल देना पड़ता था और जाधा तर गैर कानुनी इस तरीके के टोल देना पड़ता था तो पाकिस्तान की जो ट्रकिंग माफिया है वो लोग गए और सरकार के पास बेनजीर भुट्टो की सरकार थी उनको कहा कि देखिए आप कुछ कीजिए यहाँ पे एक टालिबान बोलके एक नया निकल रहा है कंदाहार एरिया में उनको थोड़ा सपोर्ट कीजिए यह लोग ट्रकिंग माफिया यह पूरा रूट खोल देंगे और हमारे लिए यह फायदे का होगा और उसके बाद लगात कबजा कर पाई ऐसे भी कहा जाता है कि तालिबान को बहुत सारा पैसा अमेरिका को से मिला खुफिया तरीके से मिला CIA के थुरू मिला और इसका बड़ा कारण यह था कि इरान जो है अफगानिस्तान से सटा हुआ यह अमेरिका के खिलाफ था और इरान को अगर इरान का जो बोल है वो अफगानिस्तान में बोल बाला नहों सके इसलिए अमेरिका चाहती थी कि ऐसा एक ग्रूप सामने आए जो विरान के खिलाफ हो और उसका कबजा जादा हो अफगानिस्तान पर और सबसे बड़ी बात है उस वक्त ये भी एक तह किया गया है कि अफगानिस्तान के बीच में से पाइपलाइन जाएगा गैस ले जाने का पाइपलाइन जाएगा जो कि तुर्कमेंस्तान से जाकर सीधा पाकिस्तान जाएगा और बाकी देशों में भी जाएगा और इस pipeline को का contract के लिए Unocal बोलके एक अमेरिकी oil company ने बहुत कोशिश की तालिबान को पैसे दिये कहा जाता है तालिबान को पैसे दिये तालिबान को subsidize किया तालिबान के साथ भाचीत किया इसके पीछे अमेरिकी सरकार का भी एक तरीके से आशिरवाद रहा और इसलिए तालिबान की बढ़ती रहे धीरे धीरे लेकिन तालिबान जीत नहीं पाई 1996 में तालिबान ने काबूल को capture जरूर कर लिया लेकिन जो northern area है इलाके थे जहां पे pipeline लगाना जरूरी है अगर आपको तुरकेणिस्तान से जाना है वहाँ पर उनका कबजा नहीं हो पाया लड़ाई चलती रही तो धीरे धीरे अमेरिका ने भी माना कि यहां से pipeline नहीं जा सकती है छोड़ दो पूरा देश पीछे चलेगा ना electricity ना खाने पीने का सामान ना कोई bridge ना रस्ता ना education ना health कुछ नहीं रहा इस ऐसे छोड़ा अमेरिका ने इस देश को खेर 2001 में हम जानते हैं अमेरिका ने फिर से अफगानिस्तान में अपना bombing क्या American invasion हुआ 2001 में कारण क्या था 9-11 में जो अटैक वा था टेरर अटैक जिसमें 19 हाइजैकर थे 19 में से 15 साउदी अरेबियन हाइजैकर थे फिर भी अटैक वा था अफगानिस्तान पर इस कारण कि स तो उसामा बिन लादन को मना गया कि इन्हों ने ये हाईजैक करवा के टैरर अटैक करवाता सा जबकि उसामा ने ये बात नहीं मना उस वक्त तो नहीं मना और बाद मैं भी जो टेप वगरा आ उसमें साफ कभी नहीं हुआ कि ये उसामा बिनbelsादन यह बात मान रहे हैं तालिबान ने कहा चलिया हम उसामा बिन लादन हमारे महमान हैं क्योंकि उसक्त अफगानिस्तान में थे हम थर्ड पार्टी को दे देंगे आपको नहीं देंगे तो अमेरिका ने यह बात नहीं माना लेकिन एक चीज़ा देखिए कि हुआ क्या इस बीच अफगानिस्तान में कडोड़ों बिलियन डॉलर खर्च किये गए और उसमें सबसे जादा फाइदा हुआ अमरीकी कंपनियों का चाहे वो अमरीकी ओईल कंपनी हो चाहे वो अमरीकी सिक्योरिटी कंपनी हूँ अफगानिस्तान में जितने भी soldier American army के थे उसके तीन गुना private security वाले थे अफगानिस्तान में उनको फाइदा हुआ जिन्हों ने जाकर अफगानिस्तान में अमेरिकी base बनाए वहाँ पे soldier जो सेना है उनके लिए चीजे बनाए केंटीन का कॉंट्रेक्ट मिला, क्रिनिंग का कॉंट्रेक्ट मिला, ट्रांस्पोर्ट का कॉंट्रेक्ट मिला, ऐसी बड़ी-बड़ी कंपनिया, construction कंपनिया और हाँ, जो लोग अस्थ शस्थ बनाने वाली armament कंपनिया, उनको करोडो डॉलर का, billions of dollars का फाइदा हुआ 2003 में एक अनुमान किया गया था कि जितना भी पैसा अफगानिस्तान के reconstruction में आ रहा है, ताकि अफगानिस्तान फिर से एक modern वो बन सके, नेशन बन सके, उसका सिरफ तीन प्रतिशत reconstruction में खर्च हो रहा था, बाकि सब या तो गायब हो रहा था, जो अमरीका ने जिन लोग को बिठाया था, वो लोग चोरी कर रहे थे, या तो वो सिर्फ administration और army और war effort पर जा रहा था, ये है हाल, 20 साल तक अमरीका ने वहाँ पर अपना troops रखा, 20 साल से अमरीका के supported सरकार की सरकार अफगानिस्तान में रही, लेकिन अफगानिस्तान वैसे का वैसा रहा, गरीब का गरी नहीं हुआ, लगबक कुछ भी नहीं हुआ अफगानिस्तान में, और आज अगर Taliban वापस आ गया है, तो क्या ये हम मान सकते हैं कि इसके पीछे कोई बड़ा plan नहीं है, क्या मान सकते हैं कि Taliban को वापस आने में किसी ने पैसे ने दिये, हाँ, साफ है, पाकिस्तान ने, किया है, क्या अमरीका इने को नहीं पता था कि ऐसा हो रहा है, ये सवाल रहेंगे, क्यों अमरीका निकल कर चली गई है, जब हम जानते कि अफगानिस्तान में करोडो डॉलर का लिथियम, जो कि बाद में बैटरी बना दे वगएरा में काम आ सकता है, क्या इसमें चीन का है, क्या अमरीका पाकिस्तान को खुश रखना चाहती है, ताकि पाकिस्तान चीन के गोद में और भी ना बैट जाए, यही सवाल रहेंगे, और अभी धीरे धीरे इसका इन्वेस्टिकेशन होगा, तो और भी डीटेल आपके सामने हम लाते रहेंगे, आज का एपिसोड यह